Alimony court कैसे डिटरमाइन करती है, डिसाइड करती है कि आखिर पत्नी को कितना पति से Alimony मिलनी चाहिए, इस बात को कोर्ट कैसे डिटरमाइन करती है, ज़रा इस पर्टिकुलर वीडियो में समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आपको ये ध्यान में रखना है कि maintenance एंड Alimony दोनों अलग-अलग चीज़ें होती हैं। क्या होती हैं उसके पहले शुरुआत के आप सभी का स्वागत है legal Advice में। आपने शुरुआत Ashok पांडे के साथ में की है। इस पर्टिकुलर वीडियो में जो जानकारी या चैनल के माध्यम से दी गई जानकारी आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर करें। आपके कोई कमेंट है, आपके कोई प्रश्न है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं और बात करते हैं Alimony कोर्ट कैसे डिटरमाइन करती है। तो maintenance एंड Alimony का ज़रा फर्क समझते हैं। सबसे पहली बात यह होती है कि जो maintenance होता है वो हर महीने भरण पोषण की राशि जो होती है वो हर महीने कोर्ट तय करती है कि पत्नी को पति से कितना मिलना चाहिए, गुजारा भत्ता हम जिसे हम कहते हैं। ये इस वजह से क्योंकि मान लीजिए पत्नी जॉब नहीं करती, वो पति के ऊपर डिपेंडेंट थी, दोनों के बीच में अनबन थे या बच्चे भी हैं या कैसी भी जो स्थिति है वहाँ पे हर महीने के खर्चे तो लगेंगे ही। इस वजह से maintenance कोर्ट डिसाइड करती है। मोटा मोटी आप ये समझ सकते हैं कि 20 से 30 प्रतिशत कोर्ट डिटरमाइन करती है या देती है या इतना एक अमाउंट देती है जो सफिशिएंट हो उनके लिविंग स्टेटस या स्टैंडर्ड को फुलफिल करने के लिए, वो जो जिस भी स्थिति में हो। इसके विपरीत जो Alimony होता है वो एक मुश्त राशि, एक साथ राशि जो तलाक के पहले या तलाक के समय कोर्ट निर्धारित करे या वो आपस में डिसाइड कर ले, तो इसे हम कहते हैं Alimony. अब फॉर एग्जाम्पल आपसी सहमति या कॉन्टेस्टेड दो तरीके के तलाक होते हैं, हमेशा मैं आपको कहता आया हूं, कहने की कोई बात ही नहीं, होते ही हैं। तो जो आपसी सहमति तलाक है वहां पर पति या पत्नी दोनों आपस में डिटरमाइन कर लेते हैं कि आपको मुझे 10 लाख रुपए देना है और आप इस तलाक में अग्री करोगे और फिर आपका और हमारा कोई लेना देना नहीं होगा। तो ये जो एक साथ दिए गए पैसे हैं वो 10 लाख, 10 करोड़, एक्स वाई जेड कोई भी अमाउंट हो सकता है, उसे हम Alimony कहते हैं। ये Alimony अब जो आपसी सहमति तलाक था वहां पे तो आपस में ही डिटरमाइन हो गया, लेकिन अब क्या स्थिति बनेगी जहां पर दोनों तैयार नहीं है एक पर्टिकुलर अमाउंट पे, पति कुछ देना नहीं चाहता, पत्नी बेवजह छोड़ना नहीं चाहती कि भाई कुछ नहीं मिला तो यार फिर मज़ा ही क्या। तो इस वजह से जो Alimony है वो अब कैसे डिटरमाइन होगी, इसके लिए आपको जाना पड़ेगा कोर्ट, फाइल करना पड़ेगा कॉन्टेस्टेड पिटीशन, और किन कंडीशंस के आधार पर अब कोर्ट डिटरमाइन करेगी कि आपको कितना Alimony मिलेगा, उसे ज़रा आप समझते हैं। सबसे पहले तो आप ये समझ लें कि पति की अर्निंग कितनी है, पत्नी की अर्निंग कितनी है, दोनों की कैपेसिटी कितनी है, वो जॉब कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो मतलब आप समझिए सर्कमस्टेंस क्या है, एबिलिटी ऑफ पेइंग क्या है, ये कोर्ट ध्यान में रखती है। और इसी के साथ दोनों के assets कितने हैं। फॉर एग्जाम्पल पत्नी जॉब नहीं करती लेकिन उसके बावजूद उसके पास में एक घर है या दो घर है, वहां से रेंटल इनकम आ रही थी, अर्निंग आ रही थी, उसका स्टेटस ठीक है या कुछ और भी स्थिति बन सकती है, और पति कुछ जॉब कर रहा है जहां पे वो अपनी नीड्स फुलफिल कर पा रहा है। तो यहां पर कोर्ट दोनों को ध्यान में रखती है। ऐसा नहीं कि केवल पति को देखा कि वो 1 लाख रुपए कमा रहा है और उठा के सारा पत्नी को दे दिया, ऐसा कभी नहीं होता। कोर्ट दोनों के स्टेटस को ध्यान में रखती है कि आखिर पत्नी क्या कर रही, पति क्या कर रही कर रहा है, और दोनों की जो अर्निंग है, जो सैलरी है, जो इनकम है, चाहे वो बिजनेस से आए या जॉब से आए या किसी भी तरीके से आए, कोर्ट उसे ध्यान में रखती है।
इसके साथ जो कैपेसिटी है वो भी कोर्ट में ध्यान, कोर्ट ध्यान में रखती है। इनकम के साथ में जो बिहेव और कंडक्ट ऑफ पार्टी है ये भी ध्यान में कोर्ट रखती है। कैसे? फॉर एग्जाम्पल, वाइफ को Alimony चाहिए, पति से 10 20 50 लाख रुपए चाहिए, तो कोर्ट ऐसे ही नहीं दे देती। वहां पे देखती है कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर तो नहीं है वाइफ का, अगर उसका किसी और के साथ में संबंध है और वो छोड़ के रिश्ते से निकलना चाहती है, साथ ही साथ जाते जाते अपने पति की जेब खाली करना चाहती है, तो कोर्ट इस बात को भी ध्यान में रखेगी। और यहाँ पर स्थिति ऐसी बनेगी कि कोर्ट कम से कम या बहुत कम या क्या स्थिति, मतलब पहले से तो अगर मान लीजिए कि 10 लाख रुपए जाने वाले थे पति के, तो आधे से कम पैसे ही जाने वाले रहेंगे। तो ये आप समझ सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर ये होता है कि शादी में आपने कितना टाइम दिया। ऐसा नहीं कि आज आपने शादी की और कल आपने 1 करोड़ का Alimony क्लेम कर लिया, ऐसा नहीं। आपने कितना लंबा समय शादी में दिया ये भी काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो conduct of the parties, ability of pay, circumstantial facts क्या है दोनों के बीच में, अर्निंग कितनी है, दोनों के बीच की मूवेबल या इमूवेबल चल और अचल संपत्ति कितनी है, इन सारी चीज़ों को ध्यान में रख करके कोर्ट डिटरमाइन करती है कि आखिर कितना Alimony वाइफ को मिलना चाहिए अगर कॉन्टेस्टेड का मामला है तो, लड़ने झगड़ने का मामला है तो। और सबसे बहुत महत्वपूर्ण बात आपको यह भी समझनी पड़ेगी कि maintenance तो चलिए समझिए, छोड़िए, अलग कीजिए, ये कितना होता है ये आप ऐसे समझ सकते हैं कि लगभग लगभग 30% होता है जो भी husband के पास में फाइनेंशियल assets हैं, और कैलकुलेट करने के बाद दोनों पार्टीज के मोटा मोटी आप 30% के आसपास आप समझ सकते हैं। मैं आपको अंदाज बता रहा हूं कि कितना परसेंट ऑफ Alimony वाइफ को मिल सकता है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट जो आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए जिसमें maintenance Alimony को एलिब्रेट किया था केरला हाई कोर्ट डिवीजन बेंच ने, और ये केस था doctor Gladstone versus Geeta Gladstone का case 2003 volume 1 DMC page number 617, Kerala division bench. यहां पर कोर्ट ने काफी अच्छे तरीके से डिटरमाइन किया था कि कैसे प्रॉपर्टी को लेकर, सर्कमस्टेंस को लेकर, इनकम को लेकर के, एबिलिटी ऑफ पार्टीज को लेकर, कंडक्ट को लेकर के डिटरमाइन करना है maintenance के प्रिंसिपल को या Alimony को प्रिंसिपल को। तो doctor Gladstone versus Geeta Gladstone 2003 का केस आपके आएगा काम। ये निश्चित जानकारी जो इस वीडियो में दी गई है आपको अगर पसंद आई हो सब्सक्राइब जरूर कर लें आप हमारा चैनल। साथ ही साथ किसी परेशानी के लिए करना चाहते हैं बात, इस पर्टिकुलर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्टली आपकी और मेरी हो जाएगी बात। आप सभी जो कीमती और महत्वपूर्ण समय मुझे देते हैं इसके लिए आप सभी का विशेष धन्यवाद।